Hello friends, so let's come to the environment part of PT 365 जो आ गई है, हम उसके बारे में पढ़ते हैं। अब ENVIRONMENT में बहुत सारी न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहती हैं, बट उसमें कुछ कुछ और ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है जो हम आपको बताएंगे। सिर्फ आपको वही पढ़ के जाना है, उससे ज़्यादा आपको ENVIRONMENT में नहीं पढ़ना है। एंड बेसिक आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए ENVIRONMENT के लिए। Okay, so, uh, let's come to the first topic. We cover आज वी कवर ग्लोबल सिनेरियो। तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं आईपीसीसी की सिक्स्थ रिपोर्ट आई है, सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट, उसमें क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं वो देखते हैं। तो आईपीसीसी जो है वो अपनी रिपोर्ट रिलीज़ करती है हर पाँच साल में जनरली। तो उस रिपोर्ट में जो है वो तीन पार्ट्स में रिपोर्ट को रिलीज़ करती है। मतलब फर्स्ट पार्ट होता है, फिर सेकंड पार्ट आता है, फिर थर्ड पार्ट आता है। तो सिक्स्थ रिपोर्ट का जो है पार्ट थ्री आया है आईपीसीसी का, आईपीसीसी का भी, और उसका जो, अ, हमारा टाइटल है that is climate change 2022 mitigation of climate change, और ये वर्किंग ग्रुप थ्री ने जो है, अ, रिलीज़ किया है। तो ये जो है हमारी आईपीसीसी की रिपोर्ट है। ओके, तो अगर सबसे पहला क्वेश्चन यही बन सकता है पीटी में कि हमारा क्लाइमेट चेंज 2022 मिटिगेशन ऑफ क्लाइमेट चेंज, ये मिटिगेशन ऑफ क्लाइमेट चेंज ये किसका रिपोर्ट है? तो दैट इज़ आईपीसीसी का, intergovernmental panel on climate change. अब हम रिपोर्ट के बारे में थोड़ी चीज़ें देख लेते हैं, उसके बाद हम आईपीसीसी के बारे में देखेंगे। तो आईपीसीसी जो रिपोर्ट प्रोवाइड करती है वो जनरली किससे प्रोवाइड करती है? अब आपको पता है intergovernmental panel on climate change है, तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, ENVIRONMENT से रिलेटेड, सस्टेनेबिलिटी से रिलेटेड वो सारी रिपोर्ट्स जो है प्रोवाइड करेगी कि हमारा ENVIRONMENT को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे हम क्लाइमेट चेंज को मिटिगेट कर सकते हैं, कैसे हम उसको अडॉप्ट कर सकते हैं, क्या-क्या प्लेजेस ले सकते हैं, क्या-क्या प्रोग्रेस हो सकते हैं, क्या-क्या पॉलिसीज़ बना सकते हैं। तो ये सारी हमारी रिपोर्ट में बताते हैं। अदर रिपोर्ट्स की अगर बात करें तो जो वर्किंग ग्रुप वन ने रिपोर्ट रिलीज़ की थी तो वो रिपोर्ट का नाम था क्लाइमेट चेंज 2021 द फिजिकल साइंस बेसिस, जो कि अगस्त 2021 में रिलीज़ हुई थी। फिर वर्किंग ग्रुप टू ने एक रिपोर्ट रिलीज़ की थी क्लाइमेट चेंज 2022 इम्पैक्ट एडाप्टेशन एंड वर्नेबिलिटी, जो कि 2022 में। उसके बाद सिंथेसिस रिपोर्ट आई थी, that is also the IPCC report की थी 2023। ओके, तो हमने देखा कि आईपीसीसी रिपोर्ट क्या प्रोवाइड करती है, क्या बताती है। अब हम देखते हैं intergovernmental panel on climate change क्या है। तो इसका हेडक्वार्टर की अगर बात की जाए तो वो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। ये याद कर लीजिएगा बहुत अच्छे से, कहाँ पे है, जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। जेनेसिस की अगर बात करें तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1988 में क्रिएट की गई थी। ओके, वेट अ सेकेंड। हाँ, तो intergovernmental panel on climate change की अगर बात करें तो इसका जेनेसिस, अ, जो है एक ये, अ, 1988 में क्रिएट की गई थी, और किसने क्रिएट की थी वो इम्पोर्टेंट हो जाता है।
वो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो World Meteorological Organization and United Nation Environment Programme, तो these are the two bodies जिन्होंने intergovernmental panel on climate change को क्रिएट करने में पार्ट लिया था। तो इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो 1988 में क्रिएट हुई थी। किसने क्रिएट किया था? World Meteorological Organization and United Nation Environment Programme ने। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में है। ऑब्जेक्टिव्स की अगर बात करें तो ये ऑब्वियसली हमने देखा कि ये क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड सारी चीज़ें, इन्फॉर्मेशन, सारी इन्फॉर्मेशन जो है प्रोवाइड करती है और सारी क्लाइमेट पॉलिसीज़ को यूज़ करती है, ठीक है। जितनी भी गवर्नमेंट है उनको सर हर लेवल पे साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है related to climate change and climate policies के लिए वर्क करती है। अब आईपीसीसी जो है यूएन बॉडी, यूएन, यूएन बॉडी कहलाई जाती है बट जनरली होती नहीं है। यूएन बॉडी बोला जाता है इसको फॉर असेसिंग जो भी क्लाइमेट चेंज के लिए वो चीज़ें बताते हैं उसके लिए, ठीक है। तो आईपीसीसी यूएन बॉडी नहीं है पर्टिकुलरली, बट यूएन बॉडी को बताती है ये चीज़ें, ठीक है। मेंबरशिप की बात करें तो 195 मेंबर्स हैं। अदर की इन्फॉर्मेशन की अगर बात करें तो वो असेसमेंट रिपोर्ट प्रोवाइड करती, प्रिपेयर करती है, ठीक है। स्पेशल रिपोर्ट्स प्रिपेयर करती है, मेथडोलॉजी रिपोर्ट प्रिपेयर करती है, जो हमारे गवर्नमेंट को, जो हमारे कंट्रीज़ को हेल्प करते हैं कि आप क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड पॉलिसीज़ क्या बना सकते हैं। बट एक चीज़ याद रखिएगा, it is the most important point कि वो अपना कुछ का कुछ भी साइंटिफिक research नहीं करती। साइंटिफिक research कोई और करता है और उस पर बेसिस पे ये पॉलिसीज़ वगैरह हमको देती है, तो ये खुद साइंटिफिक research नहीं करते, ठीक है। तो ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है जो आपको याद करने की ज़रूरत है। और 2007 में आईपीसीसी को जो है उन्होंने नोबेल प्राइज़ भी मिला था, ओके। तो नोबेल पीस प्राइज़ भी आईपीसीसी को मिल चुका है। तो intergovernmental panel on climate change समझ में आ गया। Now let's come to mitigation target for achieving climate change as per IPCC AR six. तो जो हमारी ए आर सिक्स रिपोर्ट है, that is assessment risk report जो है हमारी सिक्स्थ, उसमें जो है क्या टारगेट्स दिए हैं क्लाइमेट चेंज को अचीव करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए जो भी हमारे क्लाइमेट चेंज हो रहा है। तो पहला है कि हमको ग्लोबल वार्मिंग जो है उसको लिमिट करना है 1.5 डिग्री सेल्सियस, मतलब ग्लोबल ग्रीन हाउस जो हम एमिट कर रहे हैं उसको 2024-5 तक हमको वो करना है और रिड्यूस करना है 43% बाय 2030 तक। फिर global net zero CO two emission करना है नियरली ट्वेंटी फिफ्टीज़ तक। मीथेन गैस को हमको रिड्यूस करना है जो कि 34% ज़्यादा हो गया है, बट 34% बाई 2030 तक हमको रिड्यूस करना है। ग्लोबल वार्मिंग को लिमिट करना है 2 डिग्री सेल्सियस तक और 27% डिक्रीज करना है बाई 2030 तक। अब global net zero emission CO two भी एमिशन अराउंड 2070 तक हमको रिड्यूस करना है। तो 1.5 डिग्री अगर हमको ग्लोबल वार्मिंग रिड्यूस करना है तो हमको क्या-क्या टारगेट्स लेने पड़ेंगे वो बताया है यहाँ पे। और अगर हमको 2 डिग्री सेल्सियस से ग्लोबल वार्मिंग रिड्यूस करना है तो हमको क्या-क्या टारगेट्स लेने पड़ेंगे, क्या-क्या टारगेट्स हमारे वो बताया।
ओके, फॉर बोथ अगर बात करें तो हमको green house gas emission reduction जो है वो हमको हर सेक्टर्स पे करना पड़ेगा throughout the twenty thirties, twenty forties and twenty fifties. और negative C O two emission after the point of net zero. Negative C O two emission मतलब जितना भी सी ओ टू हम एमिट कर रहे हैं उन सी ओ टू को हम कहीं ना कहीं अदर जगह यूज़ कर लें तो that is called negative C O two, ठीक है। नेगेटिव सी ओ टू हमको करना है। तो ये हो गई हमारी आई पी सी सी की sixth assessment report. Now let's come to key findings and observation of the report. Report की जो थर्ड रिपोर्ट आई है उसके की फाइंडिंग्स और ऑब्जर्वेशन क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं एमिशन ट्रेंड्स। तो आपको ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है what are the trends, but आपको ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है कि कौन सा सेक्टर जो है, कौन से सेक्टर का शेयर जो है ग्रीन हाउस गैस एमिशन में सबसे ज़्यादा है। तो that is energy supply sector का जो शेयर है, that is उसका जो हमारा ग्रीन हाउस गैस का एमिशन है वो सबसे ज़्यादा है। फिर आता है इंडस्ट्रीज़, फिर आता है agriculture, forestry and other land use, फिर फोर्टीन परसेंट है हमारा ट्रांसपोर्ट, फिर बिल्डिंग है। तो सबसे ज़्यादा कौन सा है? Energy sector. एनर्जी सेक्टर से जो है नियरली थर्टी फोर परसेंट जो है हमारा green house gas net anthropogenic जो है, जो ह्यूमंस हमारे ग्रीन हाउस गैस एमिट करते हैं, तो वो सबसे ज़्यादा एनर्जी सप्लाई सेक्टर से होता है। ओके, की ट्रेंड्स में अगर बात करें तो 2010 2019 में total net anthropogenic green house gas emission rise हुआ है, बढ़ा है। क्यूमुलेटिव नेट सी ओ टू एमिशंस भी बढ़ा है और नेट एंथ्रोपोजेनिक जो हमारा ग्रीन हाउस गैस एमिशन है वो 2010 से इंक्रीज हो रहा है हर सेक्टर्स में। हमने देख लिया कि एनर्जी सेक्टर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। Okay, so this is all about emission trend. Now let's come to variation in regional contribution to global green house gas emission. अब रीजनल कंट्रीब्यूशन की अगर बात करें तो जो हमारे कंट्रीज वाइज हैं या फिर स्टेट वाइज हैं या फिर आइलैंड वाइज हैं, उनका कंट्रीब्यूशन कितना है हमारी ग्रीन हाउस गैस एमिशन में। तो एटलीस्ट एटीन कंट्रीज़ जो है अभी वहाँ पे उन्होंने ग्रीन हाउस गैस को रिड्यूस किया है for longer than ten years. But least develop countries, small develop small development small island development states होते हैं, उनका जो है लो, क्या अगर हम बात करें एमिशंस की तो उनका जो एमिशंस है वो बहुत लो है, but excluding C O two, because C O two जो है वो बहुत सारी जगह से एमिट होता है, जैसे कि लैंड यूज़ हो गया, लैंड यूज़ चेंज, फॉरेस्ट्री, इन सारी चीज़ों से जो है सी ओ टू एमिट होता है। अब टेन परसेंट हाउस होल्ड्स की अगर बात करें जिनका high highest per capita emissions है वो डिसप्रोपोर्शनली क्रिएट कर रहे हैं, डिसप्रोपोर्शनली मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं ग्रीन हाउस गैस एमिशंस, ठीक है। तो ये रीजनल बेसिस पे हो गया। फिर इनएडिक्वेट करंट पॉलिसीज़ की बात करें तो मीथेन ग्लोबल वार्मिंग जो है वो 3.2 डिग्री सेल्सियस है बाई 2100 और फाइनेंशियल फ्लोज जो है वो three to six times lower है जो हमको चाहिए कि ट्वेंटी थर्टी तक हम अगर हमको अचीव करना है, टेम्परेचर को डिक्रीज़ करना है, तो क्लाइमेट फाइनेंस की हमको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। Okay, so these are the points related to the report जो रिपोर्ट में बोले गए हैं, and what is I P C C और मिटिगेशन टारगेट क्या है। ओके, Sorry. Now let's come to the next topic that is methane emission. अब मीथेन की अगर बात करें तो मीथेन एक बहुत इंपॉर्टेंट गैस हो जाती है। आ, अगर ग्लोबल ग्रीन हाउस मतलब ग्रीन हाउस गैस एमिशंस की अगर बात करें तो मीथेन जो है इतना ज़्यादा एमिट होता है फ्रॉम द एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर से, वेटलैंड से, क्योंकि वो लोग जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं। अगर वो लोग एब्जॉर्ब नहीं करेंगे तो मीथेन का फॉर्मेशन ज़्यादा होगा और मीथेन जो है बहुत ज़्यादा हमारे sorry sorry for the disturbance, तो मीथेन जो है हमारा सबसे ज़्यादा इफेक्ट करता है। अब ये न्यूज़ में इसलिए है कि recently global methane assessment 2020 2030 baseline report release की गई है। किसने रिलीज़ किया है? Climate and clean air coalition and United Nation environment programme. तो रिपोर्ट कौन रिलीज़ करता है वो तो इम्पोर्टेंट होता ही है आपके लिए, बट इनके साथ साथ ये बॉडीज़ भी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो climate and clean air coalition and United Nation environment programme ने ग्लोबल मीथेन असेसमेंट 2030 बेसलाइन रिपोर्ट को रिलीज़ किया है। ओके, अब सबसे पहले मीथेन है क्या वो देख लेते हैं। तो मीथेन एक कलरलेस और ऑर्डरलेस गैस है जो कि जिसका कोई कलर नहीं होता और ऑर्डर स्मेल नहीं होती, और प्राइमरी प्राइमरी कंपोनेंट है हमारे नेचुरल गैस का। Powerful green house gas emissions की अगर बात करें तो लाइफ स्पैन इनकी बात करें तो ट्वेंटी ईयर्स होती है, जो बहुत मतलब कम होती है as comparison to C O two. और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, एटीन टाइम्स ग्रेटर होता है as compare to C O two. C O two जितना इफेक्ट करता है उससे ज़्यादा हमारा मीथेन इफेक्ट करता है। Responsible for more than 25% of global warming and one hundred one, uh, half of the growth in tropospheric ozone formation इसी के कारण हो रहा है। ठीक है, इंडिया जो है टॉप फाइव एमिटर्स है मीथेन की इन द वर्ल्ड में। ठीक है, अब where is methane coming from? Methane जो है कहाँ कहाँ से आता है? तो मीथेन मोस्ट ऑफ जो भी इंक्रीज होता है हमारा एमिशन वो बायोलॉजिकल होता है, रादर देन वो अर्थ सरफेस से रिलीज नहीं होता, because during the extraction of fossil fuel कुछ जो मीथेन है, कुछ जो ग्लोबल, कुछ जो ग्रीन हाउस गैस है वो वहाँ से भी हमारी बाहर निकलती हैं बिलो द अर्थ से। बट मोस्ट ऑफ द अगर बात करें तो एंथ्रोपोजेनिक जो भी चीज़ें हो रही है, चेंजेस आ रहे हैं, लैंड यूज़ पैटर्न हो गया या बहुत सारी चीज़ें जो जिसमें भी आप चेंज कर रहे हो उससे सबसे ज़्यादा मीथेन एमिट होता है। तो सबसे ज़्यादा मीथेन को कौन कॉन्ट्रीब्यूट करता है आप ये याद रखिएगा, वेटलैंड्स। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके पी टी थ्री सिक्सटी फाइव में पूछे जा सकते हैं एंड प्रीलिम्स में भी पूछे जा सकते हैं। तो वेटलैंड्स जो हैं वो सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं मीथेन एमिशंस में। उसके बाद फॉसिल फ्यूल एक्सट्रैक्शन सबसे ज़्यादा होता है, उसके कारण होता है मीथेन। फिर लाइव स्टॉक हो गए, फिर एग्रीकल्चर वेस्ट हो गए, नेचुरल जियोलॉजिकल सीड हो गई, राइस कल्टीवेशन हो गया, प्लांट मैटर को बर्न करना और टर्मिटाइ termites and other wild animals जो हैं उन उनसे भी हमारा वेटलैंड रिलीज़ होता है, wetland sorry wetland release मीथेन रिलीज़ होता है। ओके, तो ये हो गया हमारे टोटल कंट्रीब्यूशन, जो प्रपोर्शन जो है मीथेन का कौन रिलीज़ करता है, तो that is wetland. Now let's come to more on news. तो रिपोर्ट जो है वो लॉन्च हुई है एट जो हमारा ट्वेंटी सेवन समिट हुआ था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का वहाँ पे, और एग्जामाइन क्या करती है वो मीथेन कितना एमिट हो रहा है, ठीक है, क्या इम्प्लीकेशन है हमारे ग्लोबल मीथेन प्लेज टारगेट पर। ग्लोबल मीथेन प्लेज टारगेट अभी हम पढ़ेंगे, ये जो है जनरली और अभी करंटली न्यूज़ में था। तो इसी क्या हमारा मीथेन के लिए हमने जो प्लेज लिया था उसके उस टारगेट को हम अचीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, तो ये रिपोर्ट यही बताती है। की फाइंडिंग्स की अगर बात करें तो बोला है अमाउंट ऑफ मीथेन जो है एटमॉस्फेयर में वो two sixty percent of pre industrial level है, और ह्यूमन ह्यूमन एंथ्रोपोजेनिक जो मीथेन एमिशंस है वो रिस्पॉन्सिबल है nearly forty five percent of the current net warming. जितना भी नेट वार्मिंग हो रहा है, जितना भी हमारी वार्मिंग हो रही है अर्थ सरफेस की, वो because of forty five percent of forty five percent है, वो किस वजह से है, because of anthropogenic emissions की वजह से है। 2021 में जो है वो लार्जेस्ट इंक्रीज हुआ है मीथेन में, तो 2021 saw the largest annual increase record. Okay, तो these are the key findings. Now let's come to global methane pledge, which is very important because India is not a member of it. ठीक है, अभी रिसेंटली में ऑस्ट्रेलिया ने ज्वाइन किया है। तो ये लॉन्च हुई थी कॉप 26 2021 में। किस लिए लॉन्च हुई थी? ऑब्वियसली मीथेन रिडक्शन के लिए लॉन्च की गई होगी। किसने किसने लेड किया था, मतलब कौन कौन से स्टेट्स ने बनाया? तो European Union and United State. तो बोथ ये याद रखिएगा किसने किसने, यूएस ने और यूरोपियन यूनियन ने मिलके बनाया है। कॉप ट्वेंटी से COP twenty six two thousand twenty one में लॉन्च हुई है। ऑस्ट्रेलिया ने अभी करंट ज्वाइन किया है। हमको क्या रिड्यूस करना है मीथेन को रिडक्शन के लिए। अब इसमें क्या टारगेट दिया है कि हमको कलेक्टिवली मीथेन एमिशंस जो है एटलीस्ट थर्टी परसेंट रिड्यूस करना है below twenty twenty level by twenty thirty. Twenty thirty तक हमको थर्टी परसेंट जो है रिड्यूस करना है ग्लो मीथेन। अब इंडिया की अगर बात करें, बहुत सारी कंट्रीज़ इसकी पार्टी है, बट इंडिया ने अभी इस प्लेज को साइन नहीं किया है, because अगर इंडिया जो है मीथेन एमिशंस को रिड्यूस करने की बात करेगा तो इंडिया का जो फार्मा सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा, because pharma sector में हमको बहुत सारी पॉलिसीज़ में चेंजेस लाने पड़ेंगे, फार्मर्स को बहुत सारी चीज़ें रिस्ट्रिक्ट करनी पड़ेंगी। ठीक है, तो लाइव स्टॉक के लाइव स्टॉक का भी रोल हमको बहुत सारे रोल्स को हमको कम करने पड़ेंगे। तो इसके लिए जो है इंडिया ने इस प्लेज को नहीं साइन किया, because India is an agriculture country, India में एग्रीकल्चर पे पूरा डिपेंडेंट है, तो इंडिया ने इस इस ग्लोबल मीथेन प्लेज को जो है साइन नहीं किया है। अब आते हैं ग्लोबल एनर्जी मॉनिटर। तो as per global energy monitor thirty fossil fuel companies जो है वो नियरली प्लैनेट वार्मिंग मीथेन जो भी एमिट होता है उसको कंट्रीब्यूट करती हैं एनर्जी सेक्टर में। और ग्लोबल एनर्जी मॉनिटर की बात करें, ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो हमारे वर्ल्ड वाइड में इंफॉर्मेशन को शेयर करता है, डेवलप करता है क्लीन एनर्जी मूवमेंट के लिए। अब आते हैं इंटरनेशनल मीथेन एमिशन ऑब्जर्वेटरी। तो according to the report cutting methane emissions जो है वो फास्ट, अगर हम मीथेन एमिशंस को कट कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा और सबसे टैकल करेगा हमारे क्लाइमेट चेंज को, ठीक है। तो सबसे फास्टेस्ट वे में जो भी चीज़ें टैकल करेंगी that is methane emission. अगर हम मीथेन एमिशन कट करेंगे तो क्लाइमेट चेंज शॉर्ट टर्म में जो है वो टैकल हो जाएगा। अब इंटरनेशनल मीथेन एमिशन ऑब्जर्वेटरी की बात करें तो ये initiative United Nation Environment Programme led करती है और with the support of European Commission, और इसमें भी हमको मीथेन को ही रिड्यूस करना है और कोर इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर जो है वो ग्लोबल मीथेन प्लेज का है, ठीक है। तो इंटरनेशनल मरीन एमिशन ऑब्जर्वेटरी जो है वो हमारे इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर है ग्लोबल मीथेन प्लेज का। अब आते हैं एमिट मिशन, नासा का मिशन है earth surface mineral dust source investigation mission. ये किसका मिशन है? नासा का मिशन है एमिट मिशन, ठीक है। मीथेन जो है आ, उनको सुपर एमिटर्स बताया गया है और ये जनरली क्या है, ये नासा का ये एमिट मिशन जो है वो इसको मैप करता है। अब एमिट मिशन हमको हेल्प करते हैं कि आप 50 सुपर एमिटर्स जो है मीथेन गैस के उनको आइडेंटिफाई करिए सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया और साउथ वेस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स में, ठीक है। सुमिट सुपर एमिटर्स की अगर बात करें तो जो भी फैसिलिटीज़, इक्विपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर आप यूज़ कर रहे हैं, टिपिकली फॉसिल फ्यूल्स हो रहे हैं, जिसके कारण हमारा मीथेन एमिशन सबसे ज़्यादा हो रहा है, तो उनको हम बोलते हैं सुपर एमिटर्स। तो उन्होंने बोला है पचास सुपर एमिटर्स आप आइडेंटिफाई करिए मीथेन गैस के जो सबसे ज़्यादा एमिट कर रहे हैं, और ये मिशन किसका है? नासा का मिशन है। Okay, so this is all about हमारा methane emissions. Now let's come to ocean acidification and Arctic ice. Ocean acidification, अब एसिडिफिकेशन की बात करें, एसिड बेसिस आपने पढ़ा होगा, तो हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं एसिड बेस को? तो पीएच लेवल पे बेस, पीएच पे बेसिस पे हम आइडेंटिफाई करते हैं एसिड और बेसिस को। एसिड की अगर बात करें तो एसिड वो होता है जहाँ पे पीएच लेवल सेवन से कम हो जाता है और बेसिस वो होता है जहाँ पे सेवन से ज़्यादा हो जाता है। तो मतलब न्यूट्रल से seven is the neutral pH and अगर सेवन से कम हो रहा है तो पीएच हमारा एसिडिक हो रहा है, और पी अगर अगर हमारा सेवन से ज़्यादा हो रहा है तो हमारा मतलब बेसिक हो रहा है। ओके, अब अभी अभी ये न्यूज़ में इसलिए है कि टीम जो है रिसर्चर्स की, उन्होंने बोला कि वेस्टर्न रीजन जो है हमारे आर्टिक ओशन का, वो जो है उसकी केमिस्ट्री जो है वो चेंज हो रही है because acidity level जो है वहाँ का, मतलब एसिड लेवल जो है वहाँ का वो बहुत हाई हो रहा है, three to four times higher है अदर ओशन वाटर्स जो है वहाँ के, ठीक है। तो जितने भी वेस्टर्न रीजन जो है हमारा आर्टिक ओशन का, आर्टिक ओशन आपको पता है आर्टिक रीजन कहाँ पे होता है, सिक्सटी सिक्स एंड हाफ के बाद डिग्री के बाद जो भी नॉर्थ एंड साउथ में अगर बात, नॉर्थ में बात करें तो that is Arctic, और नीचे जो है अंटार्कटिक होता है। तो आर्टिक ओशंस की बात की, आर्टिक ओशंस में जो है हमारा एसिडिफिकेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब ओशन एसिडिफिकेशन की अगर बात करें तो ओशन एसिडिफिकेशन का सिंपल मतलब है कि हमारा पीएच वैल्यू का रिडक्शन होना over the oceans in extended period of time, that is ocean acidification, reduction होना पीएच लेवल का। अब प्राइमरी कॉज अगर बात करें जो हमारा रिडक्शन रिड्यूस करता है ओशन एसिडिफिकेशन, मतलब ओशन एसिडिफिकेशन को बढ़ाता है, that is C O two emissions, ठीक है। जितना भी हम सी ओ टू एमिट करेंगे एटमॉस्फेयर में उतना ज़्यादा हमारा ओशंस एसिडिफाई होगा, ओके।
अब सबसे पहले हम डायग्राम से समझ लेते हैं। लेट 1800 यहाँ पे दो डायग्राम्स दिए गए हैं। 1800 में कितना हमारा एसिडिटी रिड्यूस, कितना एसिडिटी होता था और 2100 में कितना एसिडिटी होता था। अब अगर हम आपको ओशन एसिडिफिकेशन की बात बताएँ तो 1800 के टाइम पे जब हमारा प्री इंडस्ट्रियल लेवल था तो बहुत कम हमारा सी ओ टू एमिट होता था बिकॉज़ बहुत सारी एक्टिविटीज़ नहीं होती थी, डेवलपमेंट इतना हम नहीं करते थे, अर्बनाइजेशन नहीं करते थे, तो सी ओ टू एमिशंस भी हमारा कम होता था क्योंकि जितना भी सी ओ टू एमिट होता था उतना ही प्लांट एब्जॉर्ब कर लेते थे और ऑक्सीजन बाहर निकालते थे, ठीक है। तो दैट इज़ प्लांट एब्जॉर्ब कर लेते थे सारी चीज़ें। और बट प्लांट की अगर बात करें तो प्लांट का लिमिटेड कैपेसिटी होता था सी ओ टू एब्जॉर्ब करने का, तो बहुत सारा सी ओ टू जो है ओशियन से एब्जॉर्ब कर लेते थे, जिसके कारण जो है हमारे मरीन मरीन लाइफ भी प्रोटेक्ट रहती थी। अब अभी क्या 1800 के टाइम पे बहुत कम कंसंट्रेशन होता था सी ओ टू का। अब सी कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ही हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो हमारा H two C O three carbonic acid बनाएगा, ठीक है। तो सी ओ टू जब एच टू ओ के साथ रिएक्ट करेगा तो कार्बनिक एसिड बनाएगा। अब कार्बनिक एसिड की अगर बात करें तो सबसे पहले कार्बोनेट आयंस की बात करते हैं। तो कार्बोनेट आयंस जनरली हमारे नेचुरली प्रेजेंट होते हैं ओशियंस में, जो हमारे प्लांट्स, जो मरीन एनिमल्स हैं, जो मरीन फिशेस हैं, जो भी हमारे कोरल रीफ्स हैं, इन सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बिकॉज ये उनको एज अ सर्वाइवर की तरह काम करते हैं। तो कार्बोनेट आयन पहले से प्रेजेंट होते हैं। अब H two C O three क्या करेगा, वो किस में टूटेगा, H two three O three का जब आयनाइजेशन होगा तो वो एच प्लस आयन और बाइकार्बोनेट बाइकार्बोनेट आयंस में वो होगा। अब कार्बोनेट आयंस पहले से प्रेजेंट होते हैं बट हमारा हाइड्रोजन जो आयंस है H two C O three H plus ions भी हमारे निकाल रहा है। अब क्या होगा कि जितने भी हमारे कार्बोनेट आयंस हैं वो एच प्लस आयंस के साथ मिलके बाइकार्बोनेट आयंस बनाएंगे। अब बाइकार्बोनेट आयन की अगर बात करें तो ये जनरली हमारे फिशेस के लिए और मरीन लाइफ्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते थे। हेल्दी कोरल्स होते थे, हेल्दी मरीन कैल्सिफायर्स होते थे, ठीक है। तो एटीन हंड्रेड के टाइम पर हमारा जो है एसिडिफिकेशन वो बहुत कम होता था, मतलब रिड्यूस होता था। बट 2100 के टाइम पे अगर बात करें तो कंसंट्रेशन जो है सी ओ टू का वो बहुत ज़्यादा हो गया। तो कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ही हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करता था तो H two C O three ions बनाए। अब एच प्लस आयंस जो है वो बहुत ज़्यादा निकले, ठीक है, क्योंकि क्या हुआ एच प्लस आयंस ज़्यादा निकले तो एच प्लस आयंस जो है, जो भी कार्बोनेट आयन प्रेजेंट है वहाँ पे, उनके साथ रिएक्ट करके वो बाई कार्बोनेट आयन बना लेगा। और बाई कार्बोनेट आयन अगर ज़्यादा प्रेजेंट हो गए तो वो हमारे कहीं ना कहीं जो भी हमारे मरीन एनिमल्स हैं उनको इफेक्ट करेगा। अब एसिडिफिकेशन का मतलब यही होता है ना कि कंसंट्रेशन जो है एच प्लस आयंस का बढ़ जाए तो that is fewer carbonate ions हमारे बचेंगे, बिकॉज सबसे ज़्यादा एच प्लस मिल के हमारे कार्बोनेट आयन से क्या बनेगा, H C O three minus carbonate ion बनाएगा, बाई कार्बोनेट्स बनाएंगे, जिसके कारण जो है उनको सर्वाइवल के लिए चीज़ें नहीं मिल पाएंगी, तो हमारे जो मरीन एनिमल्स हैं, कैल्सीफायर्स हैं, वो हमारे ख़त्म होने लगेंगे। ओके, तो दिस इज़ ऑल अबाउट हमारा ओशियन एसिडिफिकेशन। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। इम्पैक्ट्स की अगर बात करें तो हमारे जो भी कार्बोनेट बेस्ड सेल्स स्केल्टन्स होते हैं, अदर मरीन फूड्स चेन्स होते हैं, वो सब इफेक्ट हो जाएगा। अब आर्टिक रीजन की बात करें तो आर्टिक रीजन को हमने बताया कि जो नॉर्थ पोल को जोग्राफिकल एरिया सराउंड करता है दैट इज़ आर्टिक रीजन, और जनरली वो sixty six and half north of the equator पे मिलता है। सिग्निफिकेंस अगर बात करें, अगर मेल्टिंग हो रही है आइस की तो कहीं ना कहीं वो सी रूट खोल रहा है, हमको इकोनॉमिक एक्सप्लोरेशन के लिए बढ़ा रहा है, ऑयल एंड गैस रिजर्व्स जितने भी हैं उनको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। पॉसिबिलिटी ये है कि open northern sea route as a new trade route circulate करेंगे ओशन वाटर्स करंट को, ठीक है, and categorised as world climate change barometer, ठीक है, वर्ल्ड क्लाइमेट चेंज बैरोमीटर की तरह हम उसको कैटेगराइज भी कर सकते हैं, ठीक है। इंडिया इन आर्टिक की अगर बात करें, इंडिया का प्रेजेंस क्या है, तो आर्टिक research प्रोग्राम जो है इंडिया 2007 से कर रहे हैं। उन्होंने अपनी पहली आर्टिक पॉलिसी भी अनवेल्ड की थी और ऑब्जर्वर है हमारे आर्टिक काउंसिल के। आर्टिक काउंसिल एक इंटर गवर्नमेंट, इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बहुत सारी कंट्रीज़ जो है आर्टिक रीजन को सराउंड करती हैं, वो उनके मेंबर हैं, बट इंडिया जो है, इंडिया को ऑब्जर्वर स्टेटस बोला गया, दिया गया है। अब इंडिया का आर्टिक स्टेशन जो है हिमाद्री, वो नॉर्वे में लोकेटेड है और वो साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन कर रहा है आर्टिक रीजन में सिंस 2008। तो इंडिया इन आर्टिक रीजन, ये हमारी बात हो गई, ठीक है। अब एसिडिक आर्टिक एम्पलीफिकेशन की अगर बात करें तो अब आर्टिक एम्पलीफिकेशन के बाद सिंपल मतलब है कि हीटिंग ऑफ आर्टिक रीजन, ठीक है, आर्टिक रीजन का हीट होना, दैट इज आर्टिक एम्पलीफिकेशन। अब आर्टिक जो है वो हीट हो रहा है at 4 times higher than as fast as the rest of the world. जितना भी rest of the world heat हो रहा है उससे 4 गुना ज़्यादा जो है हमारा आर्टिक रीजन जो है हीट हो रहा है ड्यू टू आर्टिक एम्पलीफिकेशन। अब आर्टिक एम्पलीफिकेशन की अगर बात करें, जो नियर सरफेस टेम्परेचर होता है, जो ऊपर का सरफेस टेम्परेचर होता है वो सबसे ज़्यादा होता है over Arctic region relative to lower latitude. Lower latitudes में जितना टेम्परेचर होता है उससे ज़्यादा आर्टिक रीजन में जो सरफेस एयर टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा चेंज होता है। कॉजेज़ यही है, ग्लोबल वार्मिंग हो गया, आइस एल्बिडो हो गया, ठीक है, लैप्स रेट हो गए, ये सारी चीज़ें जो है कॉजेज़ है। अब इफेक्ट की बात करें, ये फौना को इफेक्ट करते हैं, जो भी रीजन में हमारे फौना मिलते हैं, पोलर बियर्स मिलते हैं, वेल्स मिलते हैं, ठीक है, न्यू ट्रेड रूट ओपन करते हैं और नेचुरल जो एक्सप्लोरेशन है नेचुरल रिसोर्सेज का उसको हमारे बढ़ाते हैं। तो दीज आर द इम्पैक्ट। अब आर्टिक एम्पलीफिकेशन में आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमारा राइज हुआ अर्थ का टेम्परेचर, ठीक है, टेम्परेचर जैसे ही राइज हुआ ग्लोबल वार्मिंग की वजह से तो हमारा आइस जो है वो मेल्ट होने लगा, स्नो भी मेल्ट होने लगा, जिसके कारण क्या होता है जब आइस रहता है तो उसका एल्बिडो ज़्यादा होता है, ठीक है, बट जैसे ही आइस वाटर में चेंज होता है तो उसका एल्बिडो कम हो जाता है as comparison to ice. Albedo मतलब होता है कि जितना आप एब्जॉर्ब कर रहे हो उतना आप रिफ्लेक्ट बैक कर दे रहे हो, ठीक है। तो जैसे ही वो आइस रहता है तो तब तक वो ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है जब तक तब तक जो है ज़्यादा रिफ्लेक्ट करता है हमारा जो भी टेम्परेचर है, जो भी हमारा एमिशंस है। बट अगर हम बात करें तो आइस जो है जैसे ही वाटर में कन्वर्ट होता है तो लेस रिफ्लेक्शन होता है और ज़्यादा ज़्यादा ऑब्जॉर्ब करते हैं, जिसके कारण हमारा अपर जो ओशन की लेयर है वो वार्म हो जाती है और एनर्जी फ्लोज जो है वो लार्जर हो जाता है। बट अगर बात करें कि हमारा बहुत सारी चीज़ें और भी प्रेजेंट होती हैं हमारे एटमॉस्फेयर में, जैसे कि एरोजॉल पार्टिकल्स जो है एटमॉस्फेयर में वो बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं, तो उसके कारण भी हमारा एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होता है, लेस रिफ्लेक्शन होता है और उसी के कारण जो है बहुत ज़्यादा हेज और क्लाउड्स फॉर्म होते हैं और जिसके कारण लोअर एटमॉस्फेयर जो है वो बैक रेडिएशन से वो ज़्यादा हमारा वार्म होता है, जिस कारण लार्जर एनर्जी फ्लोज होता है। तो this is all about Arctic amplification. अब आते हैं zombie ice and doomed ice. Zombie ice की बात करें, ये मैसिव ग्रीनलैंड आइस शीट है जो कि जनरली हमारी जो मेन आइस रहती है उसके साथ अटैच रहती है, बट वो लार्जर आइस के साथ बाहर नहीं निकलती, वो वहीं पर अटैच रहती है बिकॉज पेरेंट ग्लेशियर्स जो है वो जनरली लेस रिप्लेनिश होता है स्नो का, ठीक है। तो ज़ॉम्बी आइस कौन सा आइस होता है, जो आइस स्टिल अटैच रहता है थिकर एरियाज ऑफ आइस के साथ, बट नो लॉन्गर वो बाहर नहीं जा पाता, उस थिकर आइस से अलग होके नहीं जा पाता, तो उसको हम ज़ॉम्बी आइस और डूम्ड आइस बोलते हैं। अब ज़ॉम्बी वायरस भी हमने पढ़ा होगा, रशिया में अफेक्ट किया था, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। Next is Arctic report card 2022, तो ये किसने रिलीज़ किया है, US National Oceanic Atmospheric Administration ने रिलीज़ किया है, सिंस 2006 से वो रिलीज़ कर रहे हैं। ये हमको अप टू डेट एनवायरनमेंट जो इन्फॉर्मेशन है आर्टिक रीजन की उसको हमको प्रोवाइड करवाते हैं। की हाईलाइट्स की बात करें तो आर्टिक जो है वो generally rest of the globes की अगर बात करें उससे ज़्यादा uh, बहुत ज़्यादा कंटिन्यूसली वार्म हो रहा है और परसिस्टेंट समर सी आइस जो है due to cooler surface water and north winds जो है एट चुक्ची सी जो है वहाँ पे भी हमको मिल रहा है, तो समर आइस जो है वो भी हमको मिल रहा है, समर सी आइस, ठीक है। तो this is Arctic report card. आपको सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट है कि आर्टिक रिपोर्ट कार्ड कौन रिलीज करता है, तो US National Oceanic Atmospheric Administration जो है रिलीज करते हैं। जूम ज़ॉम्बी आइस क्या होता है, डूम्ड आइस क्या होता है, थिकर आइस के साथ अटैच रहता है और वो जनरली उस थिकर आइस को नहीं छोड़ता, ठीक है, उसी के साथ अटैच रहता है। आर्टिक एम्प्लीफिकेशन क्या होता है and what is ocean acidification and what are the causes, ठीक है। This is all about the first part of environment. I will cover international conferences and conventions tomorrow. Uh, thank you so much. If you have any problem just comment me on the comment section. Thank you.